नमस्कार, मैं हूं आस्था और आप देख रहे हैं Dhyeya TV. सामाजिक और गृहस्थ अपेक्षाओं पर खरे न उतरने के बेसिस पर थर्ड जेंडर को हमेशा कलंक की तरह देखा जाता है। ये लोग अभी भी नस्लवाद, लिंगवाद और होमोफोबिया जैसे कई तरह के भेदभाव का सामना करते हैं, लेकिन इस पूरे वर्ग को अपराधी करार दे दिया जाए, ये कहाँ का न्याय है? 21वीं सदी और संविधानवाद के समय में भेदभाव वाले इस तरह की किसी प्रथा और कानून को बनाए रखना भी अन्याय ही होगा। इसी के मद्देनजर अभी हाल ही में Telangana High Court ने किन्नर एक्ट को Article 14 और Article 21 का उल्लंघन बताते हुए असंवैधानिक घोषित कर दिया। दरअसल निजामों के समय में साल 1919 में अधिनियमित हुआ किन्नर अधिनियम सिर्फ किन्नर समुदाय को अपराधी करार देने से जुड़ा था, जिसके चलते इसे खत्म करना समाज की बेसिक जरूरत बन गई थी। इस अधिनियम के बारे में कहा जाता है कि जिस समय ये लागू किया गया था उस समय किन्नर लोग असल में छोटे बच्चों का अपहरण कर लेते थे, जिसके बाद वह या तो उन बच्चों को नपुंसक बना देते थे या उनके साथ अननेचुरल सेक्सुअल रिलेशन बनाते थे। इसी कंडीशन को कंट्रोल करने के लिए ये कानून लाया गया था। आइए इससे जुड़े कुछ विवादित प्रावधान पर नजर डालते हैं। दरअसल इसमें हिजड़ा समुदाय को टारगेट किया गया था। इस अधिनियम की धारा एक ए में हिजड़ा यानी किन्नर शब्द के तहत उन लोगों को शामिल किया जाता था जो असल में पुरुष लिंग से तो जुड़े होते थे, पर वह खुद का नपुंसक होना या तो एक्सेप्ट करते थे या फिर मेडिकल एग्जामिनेशन में उन्हें नपुंसक डिक्लेयर कर दिया जाता था। अधिनियम के दूसरे प्रोविजन के मुताबिक सरकार एक रजिस्टर बनाएगी जिसमें हैदराबाद या कानून लागू होने वाली दूसरी सभी जगह के किन्नर की डिटेल्स लिखी जाएंगी। इसमें उन्हें किन्नरों के बारे में डिटेल्स होंगी जिन पर लड़कों को किडनैप करने, उनको नपुंसक बनाने या उनके साथ अननेचुरल सेक्स करने, इस तरह के काम को उकसाने या इसमें मदद करने का रीजनेबल डाउट प्रेजेंट होगा। इन डिटेल्स में उनके नाम के साथ उनका निवास स्थान भी लिखा जाएगा। इस प्रावधान के अलावा इसमें ऑफिसर्स को बिना वारंट उन किन्नरों को गिरफ्तार करने की भी पावर थी जो सार्वजनिक स्थान पर महिला के कपड़े पहने हुए या आभूषण पहने हुए या गाते हुए, नृत्य करते हुए या सार्वजनिक मनोरंजन में भाग लेते हुए पाए जाते थे या फिर पहले बताए गए अपराधों में संलिप्त पाए जाते थे। यही नहीं, इस तरह की गिरफ्तारी के बाद उन्हें 2 साल की सजा या जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता था। अब तक तो आपको समझ आ चुका होगा कि एक्ट में केवल किन्नरों को शामिल करना, सिर्फ शक के बिना पर उनका नाम नोट किया जाना और बिना वारंट के गिरफ्तारी ने इस समुदाय के लिए कितनी मुश्किलें बढ़ा दी होंगी। इस कानून से जुड़े कई मुद्दे लगातार दशकों से चर्चा में थे, पर अभी का जो जजमेंट आया है वह वी वसंत मोगली बनाम तेलंगाना राज्य मामले में आया है। दरअसल साल 2018 में ट्रांसजेंडर कार्यकर्ता Vyjayanti Vasanta Mogli और अन्य ने एक याचिका दायर करते हुए कहा कि ये कानून असंवैधानिक, भेदभावपूर्ण और किन्नर समुदाय को कलंकित करने वाला है।
जिसमें तेलंगाना हाईकोर्ट ने आदेश दिया कि इस एक्ट के तहत कोई गिरफ्तारी या मुकदमा नहीं चलाया जाएगा। इसके बाद एक दूसरी याचिका में इनके लिए एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट में रिजर्वेशन सहित एक व्यापक नीति बनाने की मांग की गई। एक तीसरी याचिका कोविड 19 के दौरान ट्रांसजेंडर लोगों के लिए राशन, स्वास्थ्य सुविधाओं जैसे राहत की मांग के लिए भी दायर की गई। इन्हीं याचिकाओं पर विचार करते हुए chief justice of Telangana high court Bhuiyan और न्यायमूर्ति रेड्डी की पीठ ने इस कानून को रद्द कर दिया। इसमें बेंच ने कहा कि ये एक्ट पूरे ट्रांसजेंडर समुदाय को अपराधी बनाता है और Article 14 यानी समानता के अधिकार और Article 21 यानी जीवन की सुरक्षा और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन है। केवल यही नहीं, कोर्ट ने यह भी कहा कि इसमें दी गई किन्नर की परिभाषा न केवल 2019 के ट्रांसजेंडर एक्ट की धारा दो के के खिलाफ है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा की गई ट्रांसजेंडर शब्द की व्याख्या के भी खिलाफ है। इसके साथ ही सुझाव दिया गया कि राज्य के कल्याण बोर्ड को एक स्थायी निकाय बनाया जाना चाहिए, जो अदालती निर्देशों और तेलंगाना सरकार द्वारा योजना लागू करने के लिए उठाए गए कदमों की निगरानी करेगा। चलते चलते आपको बता दें कि अदालत ने राज्य सरकार को आसरा पेंशन योजना के तहत पात्र ट्रांसजेंडर लोगों को पेंशन प्रदान करने का भी निर्देश दिया है। आज इस वीडियो में इतना ही। हम फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।